भाई बहुत हो गए छोले भटूरे, पूड़ी पराठा खाना। चलो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बिल्कुल स्पेशल सी, मज़ेदार सी रेसिपी जो आज से पहले आपने अपने घर पे कभी भी नहीं बनाई हुई। तो अब घर पे बने जब बटर पनीर मसाला, बढ़िया सी कढ़ाई पनीर, बढ़िया से कढ़ाई मशरूम या फिर नॉनवेज बने तो आप इस रेसिपी को ज़रूर से ज़रूर से ट्राई करना। तो आज मैं लाई हूँ आपके लिए Stuff Garlic Kulcha नान की रेसिपी जो आपको बहुत पसंद आएगी और I am sure आप इसे बनाओगे, बहुत ही ईजी वे में बन के तैयार होगी। तो चलो हम स्टार्ट करते हैं अपनी रेसिपी। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है यहाँ पे दो कप मैदा। मैदा आपको लेना है क्योंकि हम इसे मैदे से बना रहे हैं, बिल्कुल मार्केट स्टाइल, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल बनाएँगे। तो मैंने यहाँ पे लिया है दो कप मैदा। मैदा में मैंने डाला है थोड़ा सा नमक, टेस्ट के हिसाब से नमक डालेंगे, थोड़ा सा डालेंगे मैंने यहाँ पर बेकिंग पाउडर। बेकिंग पाउडर डालने के बाद मैंने डाला है यहाँ पर एक कटोरी दही। अब एक कटोरी दही डालने से बिल्कुल मॉइस्ट हमारा कुलचा बन के तैयार होगा, बिल्कुल क्रिस्पी रहेगा खाने में। थोड़ा सा हम यहाँ पे ऑयल डालेंगे, सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। अब देखो आपको यहाँ पर मोइन वगैरह लगाने की ज़रूरत नहीं है, सारे इंग्रेडिएंट एक बारगी से अपने मैदे में डालो। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लो। अब मिक्स करने के बाद हमें यहाँ पे थोड़ा थोड़ा सा पानी डालना है और हमें इसका बिल्कुल सॉफ्ट अच्छा सा डो बना के तैयार करना है। तो अब हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब मैंने थोड़ा सा ही यहाँ पर पानी डाला है, ज़्यादा पानी का आप यूज़ मत करना, नहीं तो आटा यहाँ पर गीला हो जाएगा। बस थोड़ा थोड़ा सा पानी डालो, बिल्कुल सॉफ्ट यहाँ पर डो बन के तैयार। अब यहाँ पर हमारा मैदे का सुपर सॉफ्ट डो बन के तैयार हो गए। अब हम इसे पंद्रह मिनट का रेस्ट देंगे। ध्यान रखना है आपको कि हमें पंद्रह मिनट से ज़्यादा इसे घंटों रखने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। सिर्फ पंद्रह मिनट का रेस्ट देंगे और पंद्रह मिनट में हमारा बिल्कुल अच्छे से आटा ये सॉफ्ट बन के तैयार हो जाएगा। अब जब तक हमने इसे अच्छे से रेस्ट करने के लिए रखा हो तब तक हम यहाँ पे पनीर की स्टफिंग बना के तैयार करते हैं। तो आज मैं बना रही हूँ यहाँ पे पनीर Stuff Garlic Kulcha। आप चाहो तो इसमें कोई भी फ्लेवर दे सकते हो अपने मन पसंदीदा मसाले ऐड करके। तो मैंने यहाँ पे पनीर को अच्छे से ग्रेट कर लिया, इसमें मैंने थोड़े से सूखे मसाले ऐड किए, जैसे मैंने लाल मिर्च का पाउडर डाला है, थोड़ा सा मैंने धनिया पाउडर डाला है, थोड़ा सा मैंने यहाँ पे डाला है टेस्ट के हिसाब से नमक। हमें याद रखना है कि हमने अपने आटे में भी थोड़ा सा नमक डाला हुआ था। अब देखो मैं यहाँ पे थोड़े से गार्लिक के पाउडर यूज़ कर ली हूँ। यहाँ मेरे पास क्रंची गार्लिक रखा हुआ था। आपके पास अगर ये ना हो तो आप यहाँ पे गार्लिक को भी चॉप करके फिर भून के डाल सकते हो, या आपकी चॉइस है। मेरे पास तो ये अवेलेबल था यहाँ पे गार्लिक पाउडर, तो मैंने वो डाल दिया है। बड़ी बिल्कुल बढ़िया से यहाँ पे गार्लिक का टेस्ट आएगा। अगर आपको गार्लिक का टेस्ट नहीं पसंद है तो आप यहाँ पे सिर्फ पनीर की भी स्टफिंग डाल सकते हो। बस हरा धनिया डालो, इसे अच्छे से मिक्स करो, हमारी पनीर की स्टफिंग बनके तैयार हो गई है। अब आटा भी हमारे यहाँ पे पंद्रह मिनट हो चुका है, बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट डो बन के तैयार हो गया है। अब हमें थोड़ा सा सूखा मैदा लगाना है। मैदा लगाने के बाद हम इसे अपने हाथों से ऐसे प्रेस करेंगे और थोड़ा सा इसे फैला देंगे, जिसके अंदर स्टफिंग अच्छे से भरे और आटा जो है लोई बनाने पर ये फटे भी ना। तो आप यहाँ पर खूब सारी स्टफिंग भर सकते हो। अगर यहाँ पे स्टफिंग थोड़ी बाहर भी निकलती तो घबराने की कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि ये बहुत ही अच्छा हमारा, जितना ही हमारी स्टफिंग उछल उछल के बाहर आएगी उतना ही ज़्यादा ये अच्छा सा हमारा कुलचा बन के तैयार होगा। बस इसे अच्छे से मिक्स कर लो। सारा चीज़ें अच्छे से डालने के बाद इसकी ऐसे नॉट बना के तैयार कर लो। हमारी यहाँ पर लोई बन के तैयार हो गई है।
आप चाहो तो एक बार में ही सारी लोई बना के तैयार कर सकते हो। बस इसके ऊपर थोड़ा सा गार्लिक पाउडर और डालो, थोड़ा सा यहाँ पे क्रंची गार्लिक ऐड करो या फिर आप जो हमारे पास गार्लिक घर में रखा होता है उसको बारीक बारीक चॉप कर लो, वो लगाओ। थोड़े से मैंने यहाँ पे डाले हैं काले वाले तिल। तिल डालने के बाद थोड़ा सा ऊपर से हरा धनिया लगाओ, थोड़ा सा सूखा आटा डाल के इसे अच्छे से बेल लो। बस बहुत ही ईजिली बेल जाता है, बिल्कुल भी स्टफिंग यहाँ पे बाहर नहीं निकलेगी। आप बिल्कुल टेंशन फ्री होकर यहाँ पे अच्छे से बेल लेना और आप इसे खाओ बढ़िया से, लच्छा पराठे आपके फेल हो जाएँगे। इतना टेस्टी ये हमारा ये गार्लिक कुलचा बन के तैयार होगा कि आपको रेस्टोरेंट वाला भी यहाँ पर कुलचा फेल हो जाएगा। बस आपको यहाँ पे क्या करना है, तव के तवा के ऊपर आपको यहाँ पर रखना है अपना कुलचा, थोड़ा सा पानी के छींटे डालना है, इसे ढककर दो मिनट के लिए पका लेना है। जब दो मिनट के लिए अच्छे से एक साइड से पक जाए तो आप इसे पलट के भी दूसरी तरफ़ से सेक लेना। और आपको यहाँ पे बिल्कुल तंदूर वाला टेस्ट देने के लिए अपने गैस पे ऐसे जाली रखना और इसे जाली रखने के बाद इसे अच्छे से मीडियम फ्लेम पर सेक लेना। और यकीन मानो बहुत ही टेस्टी, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल जैसे कि हम ढाबे पे कुलचा खाते हैं, बिल्कुल वैसे ही ये कुलचा बन के तैयार होगा। तो आप इसे खाओ बढ़िया से, जब ये सिक जाए इसके ऊपर बटर लगाओ, इसके ऊपर आप कुछ भी लगाओ, देसी घी लगाओ और इसे बढ़िया से बटर पनीर मसाला या फिर कढ़ाई पनीर के साथ सर्व करो, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। और वैसे तो पंजाब में इसे छोले वगैरह के साथ भी खाते हैं, दिल्ली में छोले वगैरह के साथ भी खाते हैं। अगर आपके घर में छोले भी बने हो तो आप यहाँ पर आज भटूरा ना बनाकर ये कुलचा बना के देखना, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो यहाँ पे मेरा एक कुलचा तैयार हो चुका है, मैं इसी तरीके से और भी कुलचे तैयार कर लेती हूँ।
और देखो।
देखो हमारा यहाँ पे कितना बढ़िया यहाँ पे फूला फूला कुलचा बन के तैयार हो गया है। मैंने तो यहाँ पे पनीर कुलचा बनाया, आप चाहो तो सेम इसी तरीके से प्रोसेस थे, आप आलू स्टफ़ करके भी बना सकते हो, आप प्याज स्टफ़ करके बना सकते हो, ये आपकी चॉइस है कि आपको इसे कैसे खाना है। और देखो कितना फूला फूला है हमारा, बिल्कुल मस्त एकदम करारा सुपर सॉफ्ट यहाँ कुलचा बन के तैयार है। तो आप इसे सर्व करो, आप इस रेसिपी को अपने घर पर ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही आसानी से बन जाता है, ज़्यादा ताम झाम में नहीं है, बहुत ही फटाफट से बन जाता है और खाने में तो टेस्टी लगता ही है। और आपको सच बताऊँ, ये कुलचा बनाने के बाद मैंने कोई भी सब्ज़ी नहीं बनाई थी, मैंने नॉर्मल दही और अचार के साथ इसे खाया और खाने में तो बहुत लाजवाब बनाई था। बस ऊपर से खूब सारा देसी घी लगाओ, क्योंकि देसी घी और बटर के बिना तो ये कुलचा अधूरा है। बस ऊपर से देसी घी लगाओ, अचार से दही के साथ सर्व करो, छोले वगैरह पनीर वगैरह बना हो तो इसे खाओ, सोने पे सुहाग हो जाएगा। और बस आप इसे ज़रूर ट्राई करना और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक की बाय बाय, टेक केयर।